नमस्कार्ड दोस्तो। आप सभी का हमारे इस वीडियो में स्वागत है। electricity bill का payment करना है तो इसके लिए यहाँ पर आपको recharge and pay bills का एक section देखने को मिलता है जिसमें आपको mobile recharge और electricity gas booking जैसे सभी option आपको देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर आपको क्या करना है आपको बिजली बिल का भुकतान करना है तो इसके लिए आपको electricity वाले option पर click कर देना है जैसे ही आप electricity वाले option पर click करेंगे तो अब आपको यहाँ से अपना provider select कर लेना है जो भी आपका provider है आप उसे select कर ले तो यहाँ पर हमारा Tata power है तो हम Tata power select करेंगे अब आपको यहाँ पर अपना CA number CA number जो है इसके अंदर enter करना है CA number कहा लिखावा होता है इसके लिए आप view sample विल पर click करके वो आप देख सकते हैं CA number एंटर करके यहाँ पर आपको confirm बटन पर click कर देना है जैसे ही आप CA number एंटर करेंगे और confirm बटन पर click करेंगे तो इसके बाद जो है आपका जो यहाँ पर विल डिटेल्स में क्या होगा कि आपका नाम आपका CA number आपका जो बिल नंबर है यह सब डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपका कितने का कितना amount है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो अब आपको क्या करना है सिर्फ proceed to pay वाले option पर किलिक कर दिना है proceed to pay पर किलिक करते ही अब आपको अपने bank account को select करना है उसके बाद यहाँ पर pay option किलिक कर दिना है और यहाँ पे अपना UPI पिनिस के अंदर एंटर करके Done बटन पर किलिक कर देना है इतना करते ही आपके अकाउंट से जो है पैसे डेबिट हो जाएंगे और आपका जो बिल है वो पे हो जाएगा यहाँ पर देख सकते हमारा बिल पेमेंट हो चुका है तो दोस्तो आप इस परकार से जो है आप फोन पे एप के माध्यम से अपने घर के बिल का भुगतान कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको हमारे इस वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो मारे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें आपके मन में किसी भी परकार का सवाल हो तो हमारे इस वीडियो कमेंड बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सस्क्राइब कर लीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग